अगर आप BA, BSc, BCom 2nd year 3rd semester के स्टूडेंट हैं और माइनर सब्जेक्ट multimedia के syllabus को ढूंढ ढूंढ करके आप परेशान हो चुके थे तो आपका इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। संपूर्ण पाठ्यक्रम की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। संपूर्ण syllabus को आज हम डिस्कस करेंगे और साथ ही में आपको, हम आपको बता दें कि इससे पहले हमने आपके एक और माइनर सब्जेक्ट tour guide के syllabus को डिस्कस किया था, आपको समझाया था और हम आपको syllabus की जानकारी, संपूर्ण पाठ्यक्रम की जानकारी इस वजह से दे रहे हैं कि हम चाहते हैं कि आप कहीं ना कहीं चुनाव कर लें, है ना। चुनाव करना बेहद ज़रूरी है क्योंकि अभी आप माइनर सब्जेक्ट का अगर चुनाव कर लेते हैं कि कौन सा बेस्ट रहेगा, है ना, syllabus आप देख लीजिए, उसके अकॉर्डिंग आपको पता लग जाएगा कि कौन सा सिलेब, कौन सा जो सब्जेक्ट है, है ना, हमारे लिए अच्छा है और आप कंप्लीट कर पाओगे। ठीक है, आप उसको, है ना, अच्छे से कंप्लीट पढ़ लोगे। वैसे हम तो सभी माइनर सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, चाहे फिर tour guide की बात, बात हो या फिर, अ, बात हो आपकी, अ, इस सब्जेक्ट की, है ना, multimedia, एनसीसी, जितने भी आपके माइनर सब्जेक्ट हैं, हमने एक वीडियो बनाया है कि कौन-कौन से माइनर सब्जेक्ट जो है वो 3rd semester में या 2nd year में आपको लेना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी उस वीडियो की, आप देख लेना। और साथ ही मैं आपको बता दें, छः सात सवाल आपके होंगे जो माइंड में आपके चल रहे होंगे रिजल्ट से लेकर या जितने भी आपके डाउट्स हों, उस सब, अ, जो डाउट्स हैं उसको हमने, अ, है ना, कलेक्ट किया था और सारे डाउट्स को हमने आंसर एक वीडियो के माध्यम से करे थे। लिंक देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है, और साथ ही एक बात और ये है कि tour guide का syllabus जिसने नहीं देखा है वो भी देख लेगा, सब बच्चे देख लेंगे tour guide का syllabus, है ना। फिर बाद में डिसाइड करेंगे कि एग्जाम फॉर्म में आप कौन भरेंगे। हम्म, और एक बात और सुन लो, सभी विश्वविद्यालयों के लिए, बच्चे कहते हैं किस विश्वविद्यालय के लिए, देखो अगर multimedia है तो मोस्टली सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए, है ना, बराबर, और कहेंगे अगर कि एक जैसा syllabus लगभग रहता है, है ना, थोड़ा बहुत माइनर सा चेंज होता है पर उसमें उतना ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। ठीक है, बाकी चीज़ें वहीं रहती हैं। चलो, क्योंकि देखो बुक्स जो होती हैं वो कहीं ना कहीं सब जितने भी यूनिवर्सिटीज़ के syllabus होते हैं उन्हें ध्यान में रख करके डिज़ाइन करी जाती है। तो syllabus भी ऐसा बनाया जाता है कि, अ, बहुत सारी बुक्स को, अ, मैच कर जाए या लगभग कहीं ना कहीं किसी भी यूनिवर्सिटी के बच्चों को परेशानी ना हो। ठीक है, चलो अब आप देख लो एनईपी 2020 की हम बात करेंगे, है ना, एनईपी 2020 के तहत है। अब ये ना कहना कि सर 2020 की बात तो नहीं बता रहे, अरे हाँ, <laughs> एनईपी 2020 में जब नई एजुकेशन पॉलिसी आई थी, है ना, नई शिक्षा नीति 2020 के तहत, उसकी बात है। ठीक है, उसमें ये सारी चीज़ें जो है माइनर सब्जेक्ट आपके जोड़े गए हैं और 3rd semester में आपको लेना अनिवार्य है, है ना, और बहुत अच्छे मार्क्स आपको उपलब्ध करवाते हैं। देखो बहुत अच्छे से उम्दा तरीके से हम आपको क्लासेस उपलब्ध करवाते हैं। Bsc Aim With Shivam हमेशा राष्ट्र हित में, देश हित में योगदान देता है। शिक्षा, फ्री शिक्षा का, है ना, फ्री शिक्षा देते हैं हम। और साथ ही हम आपको बताना चाहेंगे बहुत अच्छे से, है ना, पूरी, अ, दम लगा करके, जी जान लगा करके चीज़ों को करवाते हैं यहाँ पर, है ना। डेली, अ, चीज़ों में इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश करते हैं, कहीं ना कहीं चीज़ों को अच्छा करने की कोशिश करते हैं। चलिए देखो यहाँ पर माइनर सब्जेक्ट आपका रहेगा वोकेशनल स्किल डेवलपमेंट सब्जेक्ट है आपका multimedia. क्यों आपके सब्जेक्ट में जोड़े जाते हैं, है ना। माइनर सब्जेक्ट हम आपको पहले ही बताए थे कि वेबसाइट सब्जेक्ट होते हैं आपकी स्किल को डेवलप करने के लिए, आपके कौशल को बढ़ाने के लिए ये सब्जेक्ट जो है जोड़े जाते हैं। देखो इसमें टोटल कितनी यूनिट पढ़नी है, तो आप सबसे पहले देख लो यहाँ पर टोटल पाँच यूनिट पढ़नी है। कितनी बताओ, कितनी यूनिट पढ़ोगे टोटल, है ना। टोटल पढ़ोगे आप पाँच यूनिट, बिल्कुल गांठ बांध लेना। और एक यूनिट में क्या पढ़ेंगे, देखो भूल जाओ आप, है ना। अगर आपके पहले कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो गए हो, आए हो पेपर में, ओ एम आर पर पेपर हुए हो, तो अब नहीं होंगे, है ना। टाइम कम था यूनिवर्सिटी के पास, इस वजह से हो सकता है उनने करवा दिए, पर अब नहीं होंगे, अब आपके रिटर्न एग्जाम ही होंगे। केवल जो तीसरा, तीसरे नंबर का माइनर सब्जेक्ट जो रहेगा आपका, उस सब्जेक्ट के जो एग्ज़ाम जो है उसका ज़रूर माइन वो हो जाएगा ओ एम आर का, पर आपके बाकी के जितने भी रहेंगे सबके कैसे होंगे, है ना, लिखित ही होंगे। देखो अब यहाँ पर यूनिट वन में हम पढ़ेंगे व्हाट इज़ multimedia. सबसे पहले हम जानेंगे कि multimedia एक्चुअल में है का, ठीक है, क्या है multimedia. इसके बाद कंपोनेंट्स ऑफ multimedia, multimedia के क्या क्या घटक होते हैं, क्या क्या कंपोनेंट हैं। वेब एंड इंटरनेट की बात होती है, है ना। multimedia एप्लीकेशंस क्या क्या हैं, transition from conventional media to digital media, ठीक है। तो कन्वेंशनल मीडिया से डिजिटल मीडिया की ओर जो मूवमेंट रहा है, ट्रांजिशन फॉर्म क्या रहेगा, इसके बारे में जानकारी देंगे, आ, मिल जाएगी आपको यूनिट वन में। और ये सब आपको पूछना है और जो है तीन लेक्चर में ये कंप्लीट हो जाएगा, ऐसा यूनिवर्सिटी ने कहा है, पर हम जो है वो एक ये लेक्चर में ही एक दो यूनिट कवर करते चलेंगे, ठीक है। बहुत जल्द चार पाँच क्लासेस में कोशिश करेंगे मिनिमम पाँच या छः क्लासेस में आपका कंप्लीट multimedia हो जाए, ठीक है। उसके बाद फिर हम आपको मैराथन क्लास प्रोवाइड कराएंगे, जिससे आपकी जो एग्ज़ाम की तैयारी है बेहतर हो पाएगी, बहुत उम्दा हो पाएगी। टेस्ट भी करेंगे, अब तो लाइव टेस्ट भी रहेंगे, ठीक है। चलो बात करेंगे सेकेंड यूनिट की। आप लोग सब जुड़ा कीजिए, है ना, बहुत जल्द आपके साथ हम साझा करेंगे कि किस टाइम लाइव रहा करेंगे हम, है ना। तो उस टाइम आप जुड़ा कीजिए, लाइव टेस्ट होगा आप लोगों का। Uses of text in multimedia, है ना, multimedia में टेक्स्ट का यूज़ क्या होता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें, families and faces of fonts, आप लोग जानते हो फॉन्ट्स के बारे में क्या होते हैं फॉन्ट्स, कोई बताएगा, है ना। क्या जो उस आकार, जो बर्ड्स होते हैं उनके आकार को बड़ा करने के लिए क्या फॉन्ट्स का यूज़ करते हैं, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताना। आउटलाइन का क्या यूज़ होता है, क्या मतलब होता है आउटलाइन, बताओ, जानते हो आप आउटलाइन का? सेकेंड यूनिट में पढ़ना है आपको आउटलाइन। आउटलाइन क्या नीचे कुछ लाइन ड्रॉ वगैरह होती है, जो भी होती हो आप हमें कमेंट में बताना, जितना भी आप जानते हो। बाकी हम तो आपको बताएंगे ही जब हम आपको यूनिट वाइज करवाएंगे, है ना, एक या दो जो भी यूनिट हम आपको करवाएंगे सब बताएंगे, है ना, उसमें से कुछ भी नहीं छूटेगा, ठीक है। चलो अब तीसरे यूनिट में देख लो आप क्या क्या पढ़ोगे।
अच्छा आप लोग कह रहे होंगे सर दूसरे का तो बताया नहीं आउटलाइन के बाद। देखो यहाँ पर आउटलाइन फ़ॉन्ट्स क्या होते हैं, बिटमैप फ़ॉन्ट्स क्या होते हैं, international character and set and hypertext की बात होती है, डिजिटल फ़ॉन्ट्स टेक्निक्स क्या होती हैं, ये सारी चीज़ें जो है आपको इसमें पढ़नी है। थर्ड की बात करेंगे अगर हम, थर्ड यूनिट में क्या पढ़ेंगे आप, है ना, डिजिटाइजेशन ऑफ साउंड का फ्रिक्वेंसी एंड बैंडविड्थ क्या है, और डेसिबल सिस्टम क्या होता है, डेटा रेट क्या होती है, audio file format, sound synthesis, ये सारी चीज़ें जो है आप तीसरी यूनिट में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चलो अब चौथी में क्या पढ़ना है, तो चौथी में देख लो कलर के बारे में सारी चीज़, कलर का इतिहास पूरा, कलर साइंस पढ़ेंगे इसमें, है ना, कलर, कलर मॉडल्स क्या होते हैं, कलर प्लेट, प्लेट्स क्या होती हैं, है ना, और two D graphics, image compression and file format, और गिफ, जेपीजी, है ना, जितने भी फाइल फॉर्मेट होते हैं हमने एक्सटेंशन आपको बताए थे। मल्टीमीडिया की देखो मैं एक बात और बताएं, आप बहुत सारी क्लासेस मल्टीमीडिया की पड़ी हुई हैं, आपको वो देखना है। सेकंड सेमेस्टर उसमें लिखा हुआ मिलेगा आपको, है ना, वो एक्चुअल में सेकंड सेमेस्टर में डल गई थी पर उन्हें थर्ड सेमेस्टर में डालना था, ठीक है, तो वो क्लासेस भी आप देख लीजिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और हम यहाँ पे बात कर रहे थे आपसे फोर्थ, फोर्थ यूनिट की, तो हमने आपको फाइल फॉर्मेट में पूरा हमने बता दिया है, इमेज के एक्सटेंशन सब कुछ बताया था, है ना, तो आप देख लेना वहाँ पे भी, और अभी भी करवाएंगे, ऐसा कोई भी बच्चा परेशान नहीं होगा, है ना, tour guide वाले भी बच्चे परेशान नहीं होंगे, है ना। तो पर आप देख लें अच्छे से syllabus पहले और डिसाइड कर लें कि लेना, लेना कौन सा है। देखो वीडियो बेसिक्स आप जो कंप्लीट कर पाएँ, जो कवर कर पाएँ, हम्म, हाउ वीडियो वर्क्स, वीडियो काम कैसे करती है, वीडियो के बेसिक्स क्या होते हैं, वो चीज़ें, है ना, broadcast, video standards, analogue videos, है ना, digital video, video recording and type format, shooting, editing videos, multimedia, है ना, ऑथरिंग बेसिक्स, है ना, ये सारी चीज़ें जो है आपको पढ़नी है मल्टीमीडिया के अंतर्गत। तो सबसे पहले आप डिसाइड कर लें कौन सा आप पढ़ेंगे, है ना, कौन आपके लिए बेटर है, बेस्ट है, तो उसके अकॉर्डिंग आप चुनाव करें, उसका चयन करें अपने सब्जेक्ट का, ठीक है। और बाकी हम तो आपको करवाएंगे ही, मैराथन क्लास भी लेकर के आएंगे, और जुड़ जाएं। बाकी subscribe कर लें अपने परिवार BSc AIM WITH SHIVAM को, जो बात करता है राष्ट्र हित में, देश हित में फ्री शिक्षा की। बाकी tour guide की हम क्लास वन की बात कर रहे थे, संपूर्ण syllabus की हमने आपको जानकारी दी थी सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए। ओ एम आर लिखित पेपर कैसा होगा आपको बता दिया है हमने कि इसके लिखित पेपर अब होने हैं आपके। इसके बाद कहा था क्लास जल्द आएगी, पहले हमने कहा syllabus आपको करवा दें, इसके बाद क्लासेस डालें। आप बताना क्लासेस कब से चाहते हैं, आप लोग देखते नहीं, इंटरेस्ट नहीं ले रहे, इस वजह से क्लास नहीं दे रहे, है ना। आप हमें बताना कि क्लास कर दो रेगुलर चालू, तो हम रेगुलर क्लास स्टार्ट कर देंगे, है ना। बताना भी कि किस सब्जेक्ट की क्लास आप चाहते हैं। और ये हम बात कर रहे थे, काफ़ी आपके जो सब्जेक्ट, काफ़ी आपके क्वेश्चंस थे आपके माइंड में चल रहे थे, तो हमने बहुत सारे जो है वो क्वेश्चंस आपके माइंड के हमने इस वीडियो में लिए हैं, आंसर भी दिया है। रिजल्ट कब तक आएगा बताया है, है ना, सेकंड सेमेस्टर का आपका B A B S C B com सभी का। हम्म, और 3rd semester में माइनर सब्जेक्ट कौन कौन से हैं, माइनर 1 क्या रहेगा, 2 3rd 3 क्या माइनर रहेंगे, आपको सब कुछ बताया। इस बार क्या कुछ नया करेगा BSc AIM WITH SHIVAM, ये बात भी हमने आपको बताई है इस वीडियो में, ठीक है। तो जरूर subscribe कर लें अपने परिवार BSc AIM WITH SHIVAM को, जो बात करता है राष्ट्र में देश हित में फ्री शिक्षा की, ठीक है। मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।